नमस्कार, इस वक्त की बेहद बड़ी खबर आपको बता दें, जो इस वक्त की बेहद बड़ी खबर सामने आ रही है हरियाणा से, जहां पर गुरुग्राम में सरकारी अस्पताल के बाहर ऑटो में डिलीवरी हुई है। बेहद बड़ी खबर गुरुग्राम से, जहां पर स्टाफ नर्सों की लापरवाही की वजह से ऑटो में डिलीवरी करवानी पड़ी है। तो बेहद बड़ी खबर, आनन फानन में जच्चा बच्चा को लेबर रूम में ले जाया गया है। तो बेहद बड़ी खबर स्वास्थ्य महकमे की लापरवाही की। पहले भी कई बार अस्पताल के बाहर इस तरह की जो डिलीवरी है वो हो चुकी है। तो सरकारी अस्पताल के बाहर ऑटो में डिलीवरी हुई है। बेहद बड़ी खबर इस वक्त की। दरअसल स्टाफ नर्सों की लापरवाही की वजह से ऑटो में डिलीवरी हुई है, जिसके बाद आनन फानन में जच्चा बच्चा को लेबर रूम में ले जाया गया है। तो गुरुग्राम से इस वक्त की बेहद बड़ी खबर और स्वास्थ्य विभाग की उतनी ही बड़ी लापरवाही की अस्पताल के ठीक बाहर ऑटो में एक महिला की डिलीवरी हुई है। और आपको बता दें कि जच्चा बच्चा को आनन फानन में लेबर रूम ले जाया ले जाया गया है, जहां पर उनका उपचार जो प्राथमिक है वो किया जा रहा है। तो पहले भी कई बार अस्पताल के बाहर ऐसी ही घटनाएं, ऐसा ही मामला जो है सामने आ चुका है। ऐसे ही कई डिलीवरियां हैं जो अस्पताल के बाहर ऑटो में होती हैं, या तो फिर रिक्शे में या तो फिर कार में, जिसके बाद हालांकि लेबर रूम लाया गया है जच्चा और बच्चा को। तो बेहद बड़ी खबर इस वक्त की, गुरुग्राम के अस्पताल के बाहर एक मां ने ऑटो में अपने बच्चे को जन्म दिया है। तो एक्सक्लूसिव तस्वीरें जनता टीवी आपको दिखा रहा है किस तरह से जो स्टाफ नर्स है वो ऑटो के बाहर डिलीवरी करवा रही है, जिसके बाद उस महिला को उसी नाजुक हालत में अस्पताल के लेबर रूम में ले जाया गया। तो सबसे पहले एक्सक्लूसिव तस्वीरें जनता टीवी आपको दिखा रहा है, जहां पर किस तरह से ऑटो में डिलीवरी की गई है। डिलीवरी हुई ऑटो में गुरुग्राम अस्पताल के ठीक बाहर, और महिला को जिसके बाद जच्चा बच्चा को दोनों को अस्पताल के लेबर रूम में ले जाया गया है। लेकिन ये तस्वीरें बहुत बड़े सवाल उठाती हैं स्वास्थ्य महकमे पर कि स्टाफ नर्स की लापरवाही की वजह से किस तरह से ऑटो में डिलीवरी करवानी पड़ी है। अगर भगवान न करे कुछ हो जाता तो इसका फिर जिम्मेवार कौन होता। तो गुरुग्राम की तस्वीरें सबसे पहले जनता टीवी आपको दिखा रहा है कि सरकारी अस्पताल के बाहर किस तरह से ऑटो में डिलीवरी हुई है। हालांकि जच्चा बच्चा को फौरन आनन फानन में अंदर ले जाया गया, आपको बता दें कि लेबर रूम में। लेकिन इस तरह की लापरवाही कहीं ना कहीं से स्वास्थ्य विभाग पर बड़े सवाल खड़े करती है, वो भी गुरुग्राम में। तो गुरुग्राम अस्पताल के बाहर किस तरह से एक महिला ने ऑटो में ही अपने बच्चे को जन्म दिया है। तो जनता टीवी एक्सक्लूसिव तस्वीरें आपको उसी अस्पताल के बाहर और उसी ऑटो की दिखा रहा है, जहां पर सबसे पहले जनता टीवी ये तस्वीरें आप तक पहुंचा रहा है, जहां पर एक महिला जिला अस्पताल के बाहर ऑटो में बच्चे को जन्म देती है। स्टाफ नर्सों की लापरवाही की वजह से ऑटो में ही उस बच्चे को जन्म देना पड़ा। साथ ही साथ जिसके बाद आनन फानन में उस महिला को लेबर रूम में भर्ती करवाया गया है।
हमारे साथ हमारे संवाददाता नीरज वशिष्ठ जुड़ चुके हैं। नीरज वशिष्ठ, ये पूरा मामला क्या कुछ है, तस्वीरें साफ करिए।
बिल्कुल देखिए, सेक्टर अठारह से ये जो पीड़ित महिला थी, गर्भवती महिला थी, अपने।
तो नीरज वशिष्ठ का हमसे संपर्क नहीं हो पा रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं से जो तस्वीरें हैं ये पूरी तरीके से स्वास्थ्य महकमे पर बड़े सवालिया निशान खड़ी करती हैं, क्योंकि जिस तरह से गुरुग्राम के अस्पताल के बाहर स्टाफ नर्सों की लापरवाही की वजह से एक महिला को बच्चे का जन्म देना पड़ता है, उसके बाद उसको आनन फानन में लेबर रूम ले जाना पड़ता है। लेकिन अगर इसी समय दौरान कुछ हो जाता तो फिर उसकी जिम्मेवारी आखिर कौन लेता? बड़े सवाल हैं इन तस्वीरों के बाद। सबसे पहले जनता टीवी आपको एक्सक्लूसिव तस्वीरें दिखा रहा है।
लेटेस्ट अपडेट्स के लिए दबाना न भूलें बेल आइकन और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल।